हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Geometry और मेंसुरेशन की इस पूरी न्यू वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। मैं बैक टू बैक सारे वीडियोस अपलोड करूंगा, हर एक वीडियो में एक नया कंसेप्ट देने की कोशिश करूंगा या फिर एडवांस लेवल के अच्छे लेवल के क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा आपसे। इस वाले वीडियो में मैंने Geometry और मेंसुरेशन दोनों टॉपिक पर क्यों लिखा हुआ है, पहले इस वाली बात को समझ लो। मैं चाहता तो सेपरेटली Geometry और सेपरेटली मेंसुरेशन लिखकर पढ़ा सकता था, लेकिन होता यह है कि ना कुछ बच्चों को सिर्फ मेंसुरेशन चाहिए होता है, लेकिन वो ये नहीं समझते कि बिना Geometry के मेंसुरेशन नहीं है। अगर आपको मेंसुरेशन सीखना है तो उसके लिए पहले आपको Geometry सीखना पड़ेगा भाई। आपको Geometry के जब बेसिक फंडे आएंगे तब मेंसुरेशन में अप्लाई हो सकते हैं, ठीक है। तो Geometry और मेंसुरेशन एक दूसरे से लिंक्ड टॉपिक है, ज्यामिति और क्षेत्रमिति एक दूसरे से जुड़े हुए टॉपिक है। यू कैन नॉट थिंक कि आपको बिना Geometry आए मेंसुरेशन आ जाएगा, पॉसिबल ही नहीं है। वो फिर एकदम रटने वाली बात होगी, एक लिमिट तक सीख पाओगे। लेकिन अगर Geometry अच्छी होगी तो मेंसुरेशन में ऑटोमेटिकली इंटेलिजेंस इंप्रूव होता है। Got it? तो व्हाट माय पॉइंट इज, अगर आपको मेंसुरेशन में फुल कमांड चाहिए तो उसके लिए आपको Geometry में समय देना पड़ेगा, बिना Geometry के मेंसुरेशन नहीं आती। Got it? चलिए अब इसे सुनते हैं। अब दूसरी बात आपको कन्वे कर रहे हैं। अभी मैंने ना सबसे एक पहला फेस लिया हुआ है, this is the first face, जिसका मैंने नाम लिखा हुआ है एंगल्स। तो अभी इस वाले वीडियो में मैं आपको एंगल्स पर एकदम बेसिक थ्योरी देने वाला हूँ, जिसको हम लोग कोण कहते हैं, किस तरह के कोण होते हैं, कितने टाइप के एंगल्स होते हैं, सारा कुछ एकदम डिटेल में बताऊंगा। एक बार इतना अच्छे से सुन लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है आपके लिए एक्यूट एंगल। एक्यूट एंगल को हम लोग दरअसल बोलते हैं न्यून कोण। तो ऐसा कोई एंगल जिसकी वैल्यू 90 से कम और 0 से ज़्यादा हो, तो ऐसा एंगल जिसकी वैल्यू 0 से ज़्यादा मगर 90 से कम हो तो उसे हम लोग कहेंगे एक्यूट एंगल। राइट एंगल मतलब कि समकोण जिसकी वैल्यू 90 डिग्री होती है एग्जैक्टली, ठीक है। ऑब्ट्यूस एंगल माने कि अधिक कोण, ऐसा एंगल जिसकी वैल्यू 90 से ज़्यादा होगी लेकिन 180 से कम होगी। यहाँ तक आइडिया मिल गया। स्ट्रेट एंगल, स्ट्रेट एंगल वो होता है जिसमें जिसकी वैल्यू 180 डिग्री होती है, ठीक है। सरल कोण वो कोण होगा जिसकी वैल्यू 180 डिग्री होती है, कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, कुछ ऐसा एंगल जो है ये होता है 180 degree. Got it. Next is complete angle. Complete angle क्या होता है, जब कोई एक पॉइंट पूरा 360 डिग्री घूम जाता है तो कंप्लीट एंगल कुछ और नहीं होता है, उसमें एंगल की वैल्यू होती है 360 degree. Got it. Complete angle, angle की वैल्यू होती है 360 डिग्री। यहाँ तक कंफर्टेबल है पर इनकी भी फोटो देख लो एक बार। आ, कुछ ऐसा दिखता है acute angle, theta is lesser than 90 degree है ये वाले सेक्शन पे। ये है राइट एंगल, कुछ ऐसा दिखाई देगा ये, और ये है दरअसल ऑब्ट्यूस एंगल, कुछ ऐसा दिखाई देगा ये, ठीक है। तो ये तीन फोटो 1 2 3 साथ में ड्रॉ कर लीजिएगा। कंफर्टेबल है अपन? देखो मैंने सभी का थ्योरी वहाँ पे लिख दिया, इतना से आपने कॉपी में कॉपी कीजिएगा। अगला लिखा हुआ है रिफ्लेक्स एंगल। रिफ्लेक्स एंगल वो एंगल होते हैं जिसमें थीटा की वैल्यू 360 से कम होगी लेकिन 180 से ज़्यादा होगी।
इतनी समझ में आ गई? नॉन रिफ्लेक्स एंगल क्या होते हैं? जिसमें थीटा की वैल्यू 180 से कम होगी लेकिन जीरो से ज़्यादा होगी। तो ये पूरी कंडीशन जो आपको याद रखनी होती है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल को हम लोग पूरक कोण में बोलते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल वो एंगल होते हैं जिसमें एंगल का सम, कोई भी दो एंगल आपस में कॉम्प्लीमेंट होंगे जब उनका सम 90 डिग्री होगा। Got it. Supplementary angle, कोई भी दो एंगल आपस में सप्लीमेंट होंगे, समपूरक कोण बोलते हैं इसको। कोई भी दो कोण आपस में समपूरक होंगे जब उसका सम 180 डिग्री होगा। इतनी बात समझ में आ गई? पूरक कोण के केस में दोनों का सम 90 अंश होना चाहिए, समपूरक कोण के केस में दोनों का कोण दोनों का सम 180 डिग्री होना चाहिए। Got it. तो ये पूरे एंगल्स की थ्योरी हो गई बच्चे लोग। ये पूरी की पूरी थ्योरी आपको इसमें कॉपी करनी है। यहाँ तक आइडिया कंफर्टेबल हो गया आपसे अपन, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा आप कॉपी कर लीजिए। फिर उसके बाद हम लोग क्या करने वाले, हम लोग इस पर सॉल्व करने वाले क्वेश्चन। मैं आपको कुछ क्वेश्चन इसी थ्योरी पर अप्लाई करना सिखाता हूँ, इत्मीनान से देखते जाइएगा। ये रहे कुछ क्वेश्चंस जो मैंने इस थ्योरी पर लिखे हुए हैं, इत्मीनान से सुनते हैं। क्वेश्चन वन कहता है find the measure of an angle which is complement of itself. बोल रहा है कि उस कोण का मान बता दो, हिंदी में बोल रहा हूँ क्वेश्चन, उस कोण का मान बता दो जो स्वयं का पूरक है। Got it, which is complement of itself. ठीक है भाई, तो वो एंगल जो स्वयं का पूरक होगा, जो, अ, कॉम्प्लीमेंट ऑफ इटसेल्फ होगा, मान लिया वो एंगल है थीटा, ठीक है, और अगर वो कॉम्प्लीमेंट ऑफ इटसेल्फ होगा तो उसकी वैल्यू होगी 90 माइनस थीटा। यहाँ तक कंफर्टेबल है अपन। तो कोई भी दो एंगल, कोई भी दो एंगल अगर आपस में कॉम्प्लीमेंट है तो उनके बीच का डिफरेंस 90 डिग्री आना चाहिए। यहाँ तक कंफर्टेबल है अपन। तो मैं क्या कन्वे करने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं ये कन्वे करने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर वो कह रहा है कि वो एंगल फाइंड करो जो इस, जो खुद का कॉम्प्लीमेंट है, तो वो एंगल खुद का कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट होने के लिए क्या होता है भाई, दोनों का सम 90 डिग्री होना चाहिए। Got it. तो वो एंगल जो खुद का कॉम्प्लीमेंट है आपस में इक्वल हो गया, ये एंगल खुद का कॉम्प्लीमेंट हो गया। Got it. तो जैसे आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, two theta is equal to ninety, so theta is equal to आ जाएगा ninety upon two which is forty five degree. ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन। इत्मीनान से देख लो, इसका आंसर था 45 डिग्री। ठीक है, क्वेश्चन वन बहुत ही बेसिक कन्वे करो, इत्मीनान से धीरे धीरे सीखते जाओ, आने लगेगा आपको सब कुछ समझ में। क्वेश्चन नंबर टू सुनते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है बच्चों लोग, क्वेश्चन नंबर टू कहता है two supplementary angles differs by 34 degree, find the angle. दो सप्लीमेंट्री एंगल है जिनके बीच का डिफरेंस है 34 डिग्री। अब देखो भाई, दो एंगल सप्लीमेंट कब होंगे, जब उन दोनों का सम कितना होगा 180 डिग्री। अभी भी यहाँ लिख के बताया था ना, कोई भी दो एंगल सप्लीमेंट तब होते हैं जब उनके सम होता है 180 डिग्री। ठीक है, अब बोल रहा है कि टू सप्लीमेंट्री एंगल है जिनके बीच का डिफरेंस 34 डिग्री है, तो 34 डिग्री दो एंगल जो सप्लीमेंट है थीटा वन और थीटा टू, उनके बीच का डिफरेंस विच इज 34 डिग्री। ठीक है, तो बोल रहा है कि दो संपूरक कोण है जिसके बीच का अंतर 34 डिग्री है, तो ये रहे वो दो संपूरक कोण जिसके बीच का अंतर मैंने 34 डिग्री मान लिया, और ये रहे संपूरक होने की कंडीशन। तो ये दोनों को जब मैं सॉल्व करूंगा, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू, जब मैं दोनों को सॉल्व करूंगा और ऐड करूंगा तो कैसा दिखाई देगा मेरे को, two theta one is equal to four and which is twenty one, so theta one is equal to ten एंड, uh, एक बच जाएगा 107। तो थीटा 1 की वैल्यू आ गई 107। अब आपको अगर थीटा 2 की वैल्यू चाहिए तो बाय इक्वेशन 2 में चले जाओ या फिर बाय इक्वेशन 1 में चले जाओ, जिसमें भी चले जाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो हो जाएगा theta 1 plus theta 2 is equal to 180 degree, तो हो जाएगा 107 plus theta 2 is equal to 180 degree. So theta 2 is equal to 180 minus 107 degree. तो यहाँ पर आ जाएगी इसकी वैल्यू, uh, विच इज़, uh, 3 हो जाएगा तो 10, 73 मेरा ख्याल आना चाहिए, है ना। तो 7 3 10 8, सही है एकदम। तो वो एंगल हो गया 107 और वो एंगल हो गया 73। देख लो एक बार इत्मीनान से इसको भी। कंफर्टेबल, कॉपी कर लिया, चलो शाबाश। अब हम लोग चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कहता है इसे सुन लीजिए। क्वेश्चन नंबर 3 कहता है हमसे an angle is equal to 5 times of its complement. कोई एंगल है जो अपने कॉम्प्लीमेंट का 5 टाइम्स है, तो ये कैसा दिखाई देगा जरा देख लो। वही वैसे ही वाला सेंस हो गया। एंगल हो गया थीटा, तो उसका कॉम्प्लीमेंट 90 माइनस थीटा, इतनी बात समझ में आ गई। अब बोल रहा है वो जो एंगल है अपने कॉम्प्लीमेंट का, ये एंगल अपने कॉम्प्लीमेंट का 5 टाइम्स है, मतलब कि 5 गुना है, अपने सम, अपने पूरक का 5 गुना है। कोई कोण अपने पूरक का 5 गुना है, कोई कोण ये रहा उसका पूरक, उसका 5 गुना हो गया, ठीक है। डिटरमाइन इट्स मेजर, उस एंगल की वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है। जैसे इसको सॉल्व करो तो ये हो जाएगा 450 माइनस 5 थीटा, ठीक है। तो ये हो जाएगा 6 theta is equal to 450। जैसे इसको सॉल्व करो तो आ जाएगा theta is equal to 450 upon 6। इसी कटिंग करोगे आप, इसी कटिंग करोगे तो यहाँ पर हो जाएगा 7 टाइम्स में, और फिर आपके पास बचेगा, आ, 7 टाइम्स में, और फिर आपके पास बचने वाला है विच इज़ 3, तो 30 हो जाएगा 5 टाइम्स में, तो थीटा की वैल्यू आ जाएगी 75 डिग्री। इसका आंसर 75 डिग्री है, 15 डिग्री नहीं है, ठीक है। 75 degree is a right answer. देख लो एक बार अपना आंसर, ठीक है, ओके। चलिए now we are going for question number 4। Question number 4, question 4 कहता है two supplementary angles are in the ratio 2 ratio 3, find the angles. दो सप्लीमेंट्री एंगल है जिनका रेशियो 2 रेशियो 3 है, तो theta 1 ratio theta 2 is equal to 2 ratio 3 है। तो कभी भी रेशियो ब्रेक होता है तो हमेशा एक वेरिएबल लेता है विच इज एक्स, तो ये हो गया 2x और ये हो गया 3x। जैसे ही आप एक वेरिएबल मानते हो विच इज एक्स, तो वो उसकी वैल्यू बन जाती है, ठीक है। तो थीटा 1 इज इक्वल टू हो गया 2x और थीटा 2 इज इक्वल टू हो गया 3x। पहले इतना गणित समझ लीजिए। अब एक बार क्वेश्चन बताता हूँ। क्वेश्चन बोल रहा है कि दो संपूरक कोण है जिसके बीच का अनुपात 2:3 है, तो ये रहे वो दो संपूरक कोण, लेट्स से थीटा 1 और थीटा 2, और उनका रेशियो था 2 रेशियो 3, तो रेशियो ब्रेक हुआ तो एक्स मिला, थीटा 1 यहाँ लिख दिया मैंने, थीटा 2 यहाँ लिख दिया। कंफर्टेबल यहाँ तक ओके अपन। अब उसके बाद क्या कहता है ये सुन लो। उसके बाद कहता है कि वो जो एंगल थे ना वो सप्लीमेंट्री थे, है ना, एंगल सप्लीमेंट्री थे। कोई भी एंगल सप्लीमेंट्री कब होगा बच्चे लोग, जब उनके बीच का सम कितना होता है भाई, 180 डिग्री। जब तक उनके बीच का सम 180 डिग्री है तब तक उसको आप सप्लीमेंट्री नहीं बोल सकते। तो ये हो गया उनके बीच का सम 180 डिग्री, ठीक है। तो थीटा वन की वैल्यू आपने लिखा टू एक्स, थीटा टू की वैल्यू आपने लिखा थ्री एक्स, ये हो जाएगा 180 डिग्री, तो हो जाएगा five x is equal to one eighty degree. तो इसका मतलब कि मुझे x is equal to मिल जाएगा वन एटी अपॉन फाइव। इसको जैसे आप कैंसिल करोगे तो जाएगा थ्री टाइम्स में और थ्री बच जाएगा, फिर आ जाएगा आपका सिक्स टाइम्स में, ठीक है, थर्टी सिक्स हो गया। तो फाइंड द एंगल्स, तो x की वैल्यू आ रही है थर्टी सिक्स, लेकिन एंगल पूछ रहा है, तो एंगल तो थीटा वन था टू एक्स और थीटा टू था आपके पास, थीटा टू था आपके पास विच इज थ्री एक्स। तो जैसे ही मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा वन ज़ीरो एट और ये हो जाएगा सेवेंटी टू, ठीक है, ये है इसका आंसर। देख लीजिए जरा इत्मीनान से। क्वेश्चन फोर ये रहा आंसर, ठीक है। क्वेश्चन फाइव सुन लीजिए इत्मीनान से। क्वेश्चन फाइव क्या कहता है वो आपको बताते हैं। क्वेश्चन फाइव में लिखता है वो, if an internal angle of a regular polygon is 135 degree. क्या कह रहा है वो, एक रेगुलर पॉलीगन है, मतलब कि हिंदी में बोल रहा है, एक बार क्वेश्चन भी इत्मीनान से समझते जाओ। क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक रेगुलर पॉलीगन कहना चाहिए, बहुभुज है एक, ठीक है, एक बहुभुज है और उसको हम लोग कहेंगे रेगुलर बहुभुज। कहने का मतलब ये होता है, रेगुलर पॉलीगन कहने का मतलब ये होता है कि जब उसकी सारी साइड्स इक्वल होती है, ठीक है। तो एक रेगुलर पॉलीगन है, एक बहुभुज है जिसकी सारी भुजाएं बराबर हैं। अब वो कह रहा है कि one internal angle is 135 degree और उसके एक आंतरिक कोण का मान 135 डिग्री है। एक बार क्वेश्चन फिर से रिपीट करो, इतना आंसर सुन लो। If one internal angle of a regular polygon is 135 degree, then find the number of diagonals in the polygon. बोल रहे हैं कि एक ऐसा बहुभुज जिसकी सारी भुजाएं बराबर हैं, तो अगर उसके एक अंतः कोण का मान 135 डिग्री हो तो उसमें विकर्णों की संख्या क्या होगी, डायगोनल्स कितने होंगे उस पॉलीगन में, ये पूछ रहा है वो, ठीक है। तो मैं ख्याल कर रहा हूँ थोड़ा सा जो बच्चे हिंदी में सुनना चाहते हो उनकी भी हेल्प हो जाए, तो मैं इंग्लिश में चीज़ों को कन्वे कर रहा हूँ, साथ में हिंदी में भी कन्वे कर रहा हूँ ताकि दोनों तरह के बच्चों को हेल्प मिल जाए इससे। तो इत्मीनान से इस वाले क्वेश्चन को जो मैंने यहाँ पर भी लिखा हुआ है, आप इस वाले क्वेश्चन को एक बार सोचिए कि कैसे डील होगा ये, इसमें नया कंसेप्ट लगेगा। मैं चाहता था कि एक बार आपको क्वेश्चन पता चले ताकि आप एक बार अपने एंड से सोचना शुरू कर सको, ठीक है। Interior and exterior angles of a polygon, किसी बहुभुज के अंतः और बाह्य कोण, ठीक है, ये आपको हेडिंग डालनी है। कंफर्टेबल है अपन इसमें? तो एक बार मैं आपसे पहले कंसेप्ट शेयर कर लेता हूँ, उस कंसेप्ट को आप देख लीजिए। गॉट इट? ये हेडिंग डालने के बाद आपको इस तरीके से तीन कॉलम बनाना है। एक कॉलम में आपको लिखना है शेप, दूसरे कॉलम में आपको लिखना है सम ऑफ इंटीरियर एंगल, मतलब कि अंतः कोणों का योग, और तीसरे में आपको लिखना है number of diagonal, number of डायगोनल मतलब कि विकर्णों की संख्या। ये आपको तीन कॉलम बना लेने हैं इस तरीके से, ठीक है। तो पहले कॉलम में अपन ने लिखा शेप, तो शेप पे मैं पहला शेप सोच रहा हूँ ट्रायंगल का। गॉट इट, कंफर्टेबल है अपन इस पे? तो ट्रायंगल के शेप में अगर आपसे पूछा जाए कि सम ऑफ इंटीरियर एंगल कितना होता है, मतलब कि अंतः कोणों का योग कितना होता है, तो उसका जवाब होता है 180 डिग्री, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई डायगोनल कितनी होती है, तो इसका आंसर होता है जीरो, इसमें कोई भी डायगोनल नहीं होती है। अब मैं नंबर टू दूसरा शेप ले रहा हूँ। लेट से मैंने दूसरा शेप ले लिया रेक्टेंगल, आयत का, ठीक है। तो इसमें अगर अंतः कोणों का योग देखोगे तो वो आता है 360 डिग्री। और इसमें अगर विकर्णों की संख्या देखोगे, जिन बच्चों को डायगोनल के क्या होता है वो समझने में कष्ट आ रहा हो, तो आप यहाँ पर इस तरह से फोकस कर सकते हैं। ये वाली चीज़ कन्वे करती है डायगोनल को, ठीक है। जो मैंने रेड कलर का बनाया उसमें, तो कितने रेड कलर की लाइन दिख रही है भाई आपको? दो, कंफर्टेबल है। अब अगर मैं बात करूँ, ये ट्रायंगल हो गया, रेक्टेंगल हो गया, मैं बात कर रहा हूँ पेंटागन की, कि भाई पेंटागन में कितनी सम ऑफ इंटीरियर एंगल क्या होने वाला है। देखो अब ट्रायंगल और रेक्टेंगल हमको याद होता है, लेकिन जैसे जैसे मैं शेप का नंबर ऑफ साइड्स बढ़ा, साइड्स जो है बढ़ाते जाऊंगा, जैसे पेंटागन है, फिर हेक्सागन आएगा, फिर सेप्टागन आएगा, ऐसे बढ़ाते जाऊंगा, तो ये चीज़ फिर याद रखना थोड़ा टफ लगता है, है ना। तो हम लोग इसके लिए ना एक जनरलाइज फंडा सीखेंगे। फंडा क्या है आप ये जान लो। Sum of interior angle in any shape is equal to होता है n minus two dot one eighty degree. Got it? ये आप याद रख लीजिए, this is what you should remember, ये आप याद रख लीजिए। क्या याद रख लीजिए भाई? Sum of interior angle in any shape, किसी भी आकृति में अंतः कोणों का योग बराबर n minus two dot one eighty degree, जहाँ पर n क्या है सर? n बराबर है नंबर ऑफ साइड्स, ठीक है। कैसे सर? जैसे यहाँ पर ट्रायंगल है तो कितनी साइड्स होती है वो ट्रायंगल में? तीन, तो n बराबर तीन जब आप यहाँ पे लिखोगे तो एन थ्री माइनस टू हो जाएगा one, one dot one eighty degree आ जाएगा वन एटी डिग्री। कंफर्टेबल है? और अगर आपको ट्रायंगल रेक्टेंगल में जाना हो तो एन बराबर कितना होता है? फोर, यहाँ पे फोर रखो तो four minus two two, one eighty into two three sixty. N बराबर जैसे आप फाइव रखोगे तो यहाँ पर हो जाएगा five minus two dot one eighty degree, तो इसको सॉल्व करने से आएगा फाइव फोर्टी डिग्री। तो अंतः कोणों को अगर जोड़ोगे आप किसी भी पेंटागन में तो उसका सम कितना आता है भाई? फाइव फोर्टी डिग्री आता है। यहाँ तक कंफर्टेबल है अपन। अब नंबर ऑफ डायगोनल, ये नंबर ऑफ डायगोनल ना मैं permutation combination का मैंने एक चैप्टर पढ़ाया था, उसमें मैंने बहुत ही बेसिक में कन्वे किया कि कैसे निकालते हैं, ठीक है। आप इस वाले चैनल के प्लेलिस्ट पर जाइए, प्लेलिस्ट में आपको permutation combination का पूरा पैकेज बना हुआ दिखेगा, उसमें कुछ वीडियोस हैं, वो सारे वीडियोस देखिए, उसके बीच में कंसेप्ट आपको मिलेगा नंबर ऑफ डायगोनल्स का। तो नंबर ऑफ डायगोनल्स मैं कैसे निकालते हैं वहाँ पे सिखा चुका हूँ, अब यहाँ पे सिर्फ बॉटम लाइन लिख रहा हूँ। ये होता है n N minus three upon two. तो जिन बच्चों को मान लिया पीएनसी का वो जो कंसेप्ट है ख्याल ना हो तो भी कोई बात नहीं, आप इसको याद रख लो। फिर ये कैसे आता है मैं वहाँ पर बताया हुआ। तो नंबर ऑफ डायगोनल होता है N N minus three upon two, जहाँ पर एन क्या है नंबर ऑफ साइड्स। तो जैसे आप यहाँ पर थ्री पुट करोगे थ्री माइनस थ्री हो जाएगा जीरो, तो ये हो गया जीरो। जैसे आप फोर पुट करो तो four minus three one, four by two two. जैसे आप फाइव पुट करो तो five minus three two, two two cancel और वहाँ पर फाइव बच जाएगा। आया सीन समझ में? तो आपने पहले ये निकालना सीखिए कि किसी भी शेप में सम ऑफ इंटीरियर एंगल कैसे निकालते हैं और किसी भी शेप में नंबर ऑफ डायगोनल कैसे निकालते हैं। पहले आप ये निकालना सीखिए, ठीक है। अब तो कोई भी शेप दे दे, वो हेक्सागन दे दे, सेप्टागन दे दे, कुछ भी दे दे, आप तो बहुत आराम से जमा लोगे ना। जैसे इसमें अगर आपको पांच डायगोनल देखनी होगी तो देख लो भाई, ये रही वन टू थ्री फोर फाइव, आपको रेड कलर की पांच लाइनें दिखाई दे रही होंगी। ये रेड कलर की पांच लाइनें जो है उसके डायगोनल को रिप्रेजेंट कर रही है। कंफर्टेबल है अपन? ठीक है। तो ये इस तरीके से होता है। तो ये हो गई इसकी थ्योरी, ये पूरी थ्योरी हो गई। अब मेरे को इसको क्वेश्चन में अप्लाई करना है, इसको आप इत्मीनान से कॉपी कर लो, मैं इसे क्वेश्चन में अप्लाई करने वाला हूँ। चलिए अब सुनते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि पिछले वाले वीडियो का होमवर्क था। क्वेश्चन फाइव की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है आप पिछले वाले वीडियो से लिख कर आएंगे, इसमें मैं डायरेक्ट सॉल्व करना सिखा रहा हूँ, यहाँ पर फोकस करके देख लो सॉल्व कैसे करते हैं, ठीक है। सुनते हैं, पिछले वाले वीडियो में उसने ये कहा था if one interior angle of a regular polygon is 135 degree, ठीक है। मुझे क्या गिवन था, one interior angle of regular polygon is equal to 135 degree, मुझे ये गिवन था, ठीक है। अब पॉइंट को दरअसल समझो, और वो मुझसे पूछ क्या रहा था, मुझसे पूछ रहा था नंबर ऑफ डायगोनल्स, किसी एक ऐसे बहुभुज, पॉलीगन मतलब होता है बहुभुज, मतलब जिसके बहुत सारी भुजाएं होंगी, मैं श्योर नहीं हूँ कितनी होंगी, तो कोई एक ऐसा बहुभुज जिसकी सारी भुजाएं बराबर है। रेगुलर का मतलब क्या होता है, all sides are equal, comfortable है अपन। तो ऐसा बहुभुज जिसकी सारी भुजाएं बराबर हैं, अगर उसके एक अंतः कोण का मान 135 डिग्री हो तो उसमें विकर्णों की संख्या क्या होगी, ये सवाल था। ओके, तो ये पिछले वीडियो मैंने आपको क्वेश्चन होमवर्क में दिया था, मैं अभी आपको इसे सॉल्व करके बताता हूँ, इत्मीनान से सीख लीजिए। देखो आ, मुझे अभी अभी मैंने सीखा sum of interior angle, sum of interior angle in any polygon, ये मैंने अभी भी सीखा, इज इक्वल टू मैंने आपको बताया था n minus two dot one eighty degree. अभी बताया था नहीं वाली बात कि किसी भी पॉलीगन में, किसी भी शेप में जो अंतः कोण का जो योग होता है वो कितना होता है, 180 degree, n minus two dot one eighty degree होता है। तो ये क्या है, ये सम ऑफ इंटीरियर एंगल है। अब जरा बात को समझना, मुझे सम ऑफ इंटीरियर एंगल पता है जो कि होता है n minus two dot one eighty degree. Comfortable है अपन? जहां पर एन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है सर, एन रिप्रेजेंट कर रहा है नंबर ऑफ साइड्स को, Got it? Let n is equal to number of sides, मतलब कि भुजाओं की संख्या। अब देखो भाई, अब जरा इत्मीनान से चीज़ों को सीखते हैं ना। यहाँ पर एक छोटा सा कंसेप्ट है जो कि अगर आप इस वाली बात को सीख गए तो फिर पूरा क्वेश्चन आप बहुत इत्मीनान से समझ जाओगे। एक बार इत्मीनान से मुझसे वो कंसेप्ट सीखिएगा। सुनना जरा मैं क्या कन्वे कर रहा हूँ, सुनो जरा क्या कह रहे हैं। देखो, आपको ना सबसे पहले ये वाली बात पता होनी चाहिए कि किसी भी शेप में, किसी भी शेप में नंबर ऑफ साइड्स हमेशा बराबर होती है नंबर ऑफ एंगल्स के। किसी भी शेप में नंबर ऑफ साइड्स हमेशा बराबर होती है नंबर ऑफ एंगल्स के। इसका मतलब यह है कि जिसमें उस किसी भी शेप में जितनी उसकी साइड्स होंगी उतने ही उसमें एंगल होंगे, जितनी उसमें भुजाएं होंगी उतने ही उसमें कोण होंगे। इतनी बात समझ में आ गई। अब दूसरी बात सुनो, क्योंकि मुझे क्वेश्चन में गिवन था कि वो जो पॉलीगन है वो रेगुलर है, बस यही वाली बात इंपॉर्टेंट थी। क्योंकि मुझे क्वेश्चन में गिवन था कि वो जो पॉलीगन है वो रेगुलर है, तो रेगुलर से मैं क्या समझता हूँ कि सारे के सारे साइड्स बराबर हैं। और एक कंसेप्ट है, अगर सारे साइड बराबर हो तो सारे एंगल भी बराबर होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हर एक एंगल की वैल्यू उसमें सेम टू सेम है। क्यों भाई? क्योंकि वो पॉलीगन कैसा है, रेगुलर है। कंफर्टेबल है अपन। हर एक एंगल की वैल्यू उसमें सेम टू सेम है, मतलब चाहे अगर 90 डिग्री हो तो सबकी वैल्यू 90 डिग्री होगी, 70 हो तो सबकी वैल्यू 70 होगी, 60 हो तो सबकी 60 होगी। मुझे नहीं पता एक्जैक्टली कितने, एक सिर्फ एग्जाम्पल मैंने बताया। क्योंकि रेगुलर पॉलीगन लिखा हुआ है, इसका मतलब ये होता है कि सारे के सारे साइड्स इक्वल, और क्योंकि सारे के सारे साइड्स इक्वल इसलिए सारे के सारे एंगल भी इक्वल। इतनी बात समझ में आ गई। अब मेरे को ये पता है कि उसके हर एक इंटीरियर एंगल की वैल्यू इक्वल है। ओके, अब एक उदाहरण के तौर पर एक कंसेप्ट को सुनिए। सोचो भाई, आपको ना हंड्रेड रुपीज़ दिए गए, ठीक है, और आपसे ये कहा गया कि ये जो सौ रुपये हैं ये चार लोगों में बराबर बराबर बांटना है, ठीक है। आपके पास सम है, सम है हंड्रेड रुपीज़ का, और ये कहा गया कि चार लोगों में बराबर बराबर बांटना है। अब अगर आप मैं आपसे पूछूं कि एक इंसान को कितना दोगे, तो क्योंकि चार में बांटना था इसलिए आप डिवाइड बाई फोर करोगे तो आ जाएगी वैल्यू ट्वेंटी फाइव, तो हम लोग एक इंसान को ट्वेंटी फाइव रुपीज़ देंगे। अरे पकड़ में। अगर मैं आपसे कहूं कि भाई ये हंड्रेड रुपीज़ पांच लोगों में बराबर बराबर बांटो तो एक इंसान को कितना मिलेगा? अब क्योंकि पांच लोगों में बांटना है तो इसलिए आप डिवाइड बाई फाइव कर दोगे तो इसे कैंसिल होकर एक इंसान को ट्वेंटी मिल जाएगा। अगर मैं बोलूं कि हंड्रेड रुपीज को दस लोगों में बराबर बराबर बांटो और फिर पूछूं कि एक इंसान को कितना मिलेगा, तो आप क्या करोगे, हंड्रेड डिवाइड बाई टेन कर दोगे तो एक इंसान को दस रुपए मिलेंगे। ये पॉइंट समझ में आ रहा है? तो मतलब मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर मान लिया आपको सम पता हो, जैसे यहाँ पर हंड्रेड रुपीज था, फिर उसको जितने भी लोगों में बांटना हो बराबर बराबर, तो जितने भी नंबर होते हैं ना उससे उसको डिवाइड कर देते हैं। मान लिया अगर सम था सौ रुपये और चार लोगों में बराबर बराबर बांटना तो डिवाइड बाई फोर कर दिया तो एक को मिला पच्चीस। मान लिया अगर पांच लोगों में बांटना होता तो डिवाइड बाई फाइव कर दिया, एक को मिला बीस। मान लिया अगर दस लोगों में बांटना होता तो डिवाइड बाई टेन कर दिया, एक को मिला दस। तो मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं, जब आपको सम पता हो ना, सम पता हो और आपको ये जानना हो कि एक इंसान को कितना मिलेगा जब बराबर बराबर बांटना हो तब, तब जितने भी नंबर ऑफ पर्सन हो तो उससे डिवाइड करते हैं।
एग्री? ये वाली चीज़ एक्सेप्ट होती है। अब यही वाली चीज़ मैं इसमें लगाने वाला हूँ, यही वाली चीज़ इसमें लगाने वाला हूँ। मुझे यहाँ पर ना सम पता है, sum, this is the sum, मुझे सम पता है which is n minus two dot one eighty degree. इसका मतलब क्या है कि टोटल जो इंटीरियर एंगल का जो सम है ना वो n minus two dot one eighty degree होगा फॉर श्योर। और मुझे पता है कि हर एक एंगल की वैल्यू इक्वल है, मतलब सब में बराबर बराबर बांटना है। तो एक एंगल कितना होगा, वन इंटीरियर एंगल, एक को कितना एंगल मिलेगा, one interior angle of a regular polygon, one interior angle of a regular polygon. मैंने बताया था कि जब बराबर बराबर बांटना हो तो बस देखना होता है कि कितने लोगों में बांटना है, जितने भी लोगों में बांटना हो तो उसे डिवाइड करते जाते हैं, अभी बताया था ना। तो मेरे को कितने, अ, बा-, टर्म्स में बांटना है भाई, एन टर्म्स में बांटना है। तो इसीलिए जो भी सम होगा, ये है वो सम, जो भी सम होगा उसको डिवाइड बाय क्या कर दूंगा, एन, क्योंकि नंबर ऑफ एंगल्स कितने हैं एन, तो एन लोगों में बराबर बराबर बांटना होगा। तो पांच लोगों में बांटना तो डिवाइड बाय फाइव, दस लोगों में बांटना डिवाइड बाय टेन, एन लोगों में बांटना है इसलिए डिवाइड बाय एन। आपको सिर्फ ये वाली बात सीखनी है मुझसे, सिर्फ आपको इतना सीखना है मुझसे, सिर्फ इतना। अगर आप सिर्फ इतना सीख गए ना तो समझो आपको आ गई बात समझ में। क्या लिखा हुआ है, वन इंटीरियर एंगल, यहाँ पर मैंने वन लिखा हुआ है, ठीक है। One interior angle of a regular polygon is n minus two dot one eighty degree upon n, जो कि आप इतना सीख गए तो बस हो गई बात खत्म। आगे इतना आपको समझ में कंफर्टेबल है अपन, ये कैसे डिवाइड बाई एन हो रहा है ये समझ में आ रहा है आपको, बस आपको इतना ही जानना था। अब ये क्वेश्चन पूरा सॉल्व हो गया है। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, one interior angle of a regular polygon, one interior angle of a regular polygon. तो ये दोनों सेम बात लिखी हुई है क्या? इसका मतलब मैं लिख सकता हूँ क्या ऐसे, I can write one thirty five degree is equal to n minus two dot one eighty degree upon n, लिख सकता हूँ मैं इसको, एग्री। चलिए अब इसको डिवाइड कर देते हैं। तो मुझे दिखाई दे रहा है कि फाइव से डिवाइड हो जाएगा, तो जैसे फाइव से काटोगे तो फाइव टू या टेन, तीन बचेगा, सेवन टाइम्स में चला जाएगा और फिर ये कैंसिल हो जाएगा विच इज़ फाइव थ्री टाइम्स जा, आ, फिर बच जाएगा थ्री थर्टी फाइव और ये नाइन से चलेगा नाइन थ्री जा नाइन फोर जा, क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा तो हो जाएगा three n is equal to four n minus eight, तो ये इस तरफ वो उस तरफ, तो एन की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से एट। ये एन क्या है सर, एन है नंबर ऑफ साइड्स या नंबर ऑफ एंगल, ठीक है। तो एन की वैल्यू आ गई एट। अब लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा था ये सुन लो, क्वेश्चन में उसने पूछा था नंबर ऑफ डायगोनल, तो अभी अभी मैंने आपको बताया था कि डायगोनल का फंडा क्या होता है, n n minus three upon two, तो एन की वैल्यू कितनी है मेरे पास एट, तो जैसे मैं पुट करूँ तो कैसा दिखेगा, eight, eight minus three upon two, तो हो जाएगा eight, eight minus three is five, five four जा ट्वेंटी, तो इसका राइट आंसर था ट्वेंटी। तो पिछले वाले वीडियो में जो मैंने आपको क्वेश्चन फाइव होमवर्क पे दिया था उसका जवाब था ट्वेंटी। अगर आपने कमेंट सेक्शन में ट्वेंटी आंसर फीड किया हुआ तो आपने बहुत सही किया, शाबाश। एक बार इसका पूरा सॉल्यूशन देख लो। कंसेप्ट को लिए था कि आपको ये सीखना था कि डिवाइड बाई एन कैसे होता है, बस आपको ये सीखना था। अगर आप ये सीख गए तो समझो बात बन गई।
ठीक है, ओके है। तो आप इसे पूरा कॉपी कीजिएगा। हम लोग चल रहे हैं अब क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। मैं हट जाता हूँ, कॉपी कर लीजिए। अब चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स सुनते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है, जरा ख्याल कर लो, इतना से क्वेश्चन पढ़ के सुना रहा हूँ, क्वेश्चन सुनो। If each interior angle of a regular polygon is seven by six times of each of a regular hexagon, then what is the number of sides of a polygon? एक बार क्वेश्चन हिंदी में बोल देता हूँ, सुन लो। क्वेश्चन में ये कह रहा है कि किसी रेगुलर पॉलीगन, अब रेगुलर पॉलीगन से समझ लो ऐसा बहुभुज जिसकी सारी भुजाएं बराबर होती है, किसी रेगुलर पॉलीगन, ठीक है, के प्रत्येक अंतःकोण का मान किसी रेगुलर हेक्सागन, हेक्सागन मतलब षटभुज, किसी, अ, समान षटभुज के प्रत्येक अंतःकोण का सात बटे छः गुना है। गॉट इट? अब बोल रहा है then what is the number of sides of a polygon, तो उस बहुभुज में भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन लिख लीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए, तुरंत सॉल्व करना स्टार्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स मैं यहाँ बोर्ड बोर्ड में सॉल्व करके बता रहा हूँ, एक बार इत्मीनान से देख लो। देखो अभी अभी हमने सीखा था one interior angle, one interior angle of a regular polygon, क्या बताया था, n minus two dot one eighty degree upon n. ये अभी अभी हमने सीखा था, ये आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। इतना आ गया आपको समझ में, यहाँ तक कंफर्टेबल है अपन। चलो आगे सुनते हैं। अब मेरे को वन इंटीरियर एंगल पता चल गया which is n minus two dot one eighty degree upon n. अब मुझे क्या करना है, क्योंकि पॉलीगन जो है, पॉलीगन जो है वो सेवन बाई सिक्स टाइम्स है हेक्सागन का, ये क्वेश्चन की कंडीशन गिवन है, ठीक है। तो पॉलीगन के फेस में एक इंटीरियर एंगल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, n minus two dot one eighty degree upon n, agree. और फिर seven by six times of hexagon, hexagon के केस में, हेक्सागन में कितनी साइड्स होती हैं, छः साइड, षटभुज में छः साइड, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, six dot one eighty degree upon six. इसे समझ गए अपन यहाँ तक, ठीक है अपन। अब इसको आप सॉल्व करते, ये एक्सप्रेशन को अगर आप सॉल्व करते तो एन की वैल्यू निकल जाती और वही उसका आंसर होता। वन एट्टी से वन एट्टी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर बचेगा मेरे पास n minus two upon n is equal to seven by six which is four upon six, ठीक है। तो ये जाएगा थ्री, ये जाएगा थ्री और ये पूरा फोर कैंसिल हो जाएगा। नाइन का क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा तो कैसा दिखाई देगा, nine n minus eighteen is equal to seven n, तो हो जाएगा two n is equal to eighteen, तो एन इज इक्वल टू आ जाएगा नाइन। तो नंबर ऑफ साइड्स जो होंगी ना उस रेगुलर पॉलीगन में वो होने वाली है नाइन। ज़रा इत्मीनान से देख लीजिए, समझ गए आप, कंफर्टेबल है बच्चों लोग आप इसमें, ठीक है। चलिए तो ये हो गया आपके लिए video number, question number six, copy कर लीजिएगा।
हम लोग चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। Now we are going for question number seven. Question number seven पढ़ के बताता हूँ, सुनिए। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है? In two regular polygons number of sides are in the ratio five ratio four. If the difference between their interior angle is six degree then number of sides in the polygon is. एक बार क्वेश्चन हिंदी में समझाता हूँ, सुन लो। मेरे पास अब की बार दो रेगुलर पॉलीगन है, ठीक है, जिनके साइड्स का रेशियो है मेरे पास फाइव रेशियो फोर, कंफर्टेबल। अब वो कह रहा है कि अगर उनके इंटीरियर एंगल का difference, if the difference between their each interior angle, यहाँ पे लिख देना, अगर उनके हर एक इंटीरियर एंगल का डिफरेंस छः डिग्री हो, ऐसा वो कह रहा है, then number of sides in the polygon is, तो उस वाले बहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। अगर उसके हर एक अंतःकोण के बीच का अंतर छः डिग्री हो तो आपको हर, तो आपको पॉलीगन की भुजाओं की संख्या बतानी है, ठीक है। क्वेश्चन आगे समझ में, ओके है। तो आप इत्मीनान से वीडियो को पॉज करो, वीडियो को पॉज करें तो क्वेश्चन खुद बनाकर देखो। जब आप क्वेश्चन खुद बनाकर देखोगे तब चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आएंगी, नहीं तो फिर चीज़ें समझ में नहीं आने वाली है, ठीक है। मैं चाहे जितने ही क्वेश्चन बनाकर बता दूँ, लेकिन जब तक आप अपना एफर्ट नहीं देंगे तब तक चीज़ें क्लियर कभी नहीं होंगी। Got it? चलिए खुद एक बार बनाकर देखो, मैं सॉल्व करके बताता हूँ। आई होप कि आपने आंसर कमेंट सेक्शन में डाला होगा। चलो सुनते हैं। क्वेश्चन में क्या गिवन है कि दो रेगुलर पॉलीगन है जिसके साइड्स हैं फाइव रेशियो फोर, ठीक है भाई। तो मान लिया जो पहला वाला पॉलीगन होगा उसके नंबर ऑफ साइड्स होंगे एन वन, और जो दूसरा वाला पॉलीगन होगा उसके नंबर ऑफ साइड्स होंगे एन टू। तो एन वन और एन टू क्या है? Number of sides in the first polygon, number of sides in the second polygon, और इनके बीच का मेरे को रेशियो गिवन है, रेशियो मुझे गिवन है इनके बीच का विच इज फाइव रेशियो फोर, ठीक है। तो जैसे ही आप इसको ब्रेक करोगे तो ये हो जाएगा फाइव एक्स और ये हो जाएगा फोर एक्स। इसके पहले मैंने बता रखा है कि जब भी आप रेशियो ब्रेक करते हैं तो हमेशा एक वेरिएबल देना पड़ता है विच इज एक्स, और जैसे ये वेरिएबल दे देते हैं तो उससे ही उसकी वैल्यू बन जाती है। अब ये एन वन हो गया और ये एन टू हो गया, इसे समझ गए अपन, यहाँ तक कंफर्टेबल अपन। तो now N one is equal to five x, now N two is equal to four x. इतना क्लियर हो गया, आइडिया एक्सेप्टेड। चलिए आगे सुनते हैं। अब मुझे क्या पता है भाई, मुझे पता है कि एक इंटीरियर एंगल की वैल्यू हो जाएगी एन वन माइनस टू, ऐसे लिख देता हूँ चलो, one interior angle of polygon one and one interior angle of polygon two, ये ऐसे लिखा हुआ है। देखो जरा, पॉलीगन वन के एक अंतःकोण का मान, पॉलीगन टू के एक अंतःकोण का मान, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना गिवन है मेरे को, सिक्स डिग्री। ये क्वेश्चन में गिवन है। क्वेश्चन में क्या गिवन है भाई आपको, the difference between their each interior angle is six degree. तो उसके हर एक इंटीरियर एंगल की वैल्यू का डिफरेंस छः डिग्री है। तो ये रहा इंटीरियर एंगल के बीच का माइनस साइन शोज डिफरेंस कितना भाई, सिक्स डिग्री। इतना वाला पॉइंट एक्सेप्टेड हो गया। चलो अब आगे सुनते हैं। अब आप जैसे ही इसको सॉल्व करने जाओगे तो रेगुलर पॉलीगन के एक इंटीरियर एंगल की वैल्यू आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हो, एन माइनस टू dot one eighty degree upon N, ये हो जाएगा, क्योंकि पहला है इसलिए एन वन एन वन कर देता हूँ, ये हो जाएगा N two minus two dot one eighty degree upon N two is equal to six degree. एक बार समझा रहा हूँ, समझ लीजिए इसको एक बार। आ, मुझे गिवन था कि पहले वाले पॉलीगन का अरे एक इंटीरियर एंगल के बीच का डिफरेंस दूसरे वाले पॉलीगन के एक इंटीरियर एंगल के साथ में जो डिफरेंस है वो कितना है, छः डिग्री है। तो एक इंटीरियर एंगल की वैल्यू कितनी होती है, N minus two dot one eighty degree upon N, क्योंकि पहला पॉलीगन है इसलिए एन वन एन वन कर दिया, और क्योंकि दूसरा पॉलीगन है इसलिए एन टू एन टू कर दिया, समझ में। और एन वन एन टू की वैल्यू में क्वेश्चन में गिवन थी फाइव एक्स और फोर एक्स, तो वो पुट हो जाएगा यहाँ पर, तो कैसा दिखाई देगा, five x minus two dot one eighty degree upon five x, four x minus two dot one eighty degree upon में फोर एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, सिक्स डिग्री। इसे समझ गया आप, यहाँ तक कंफर्टेबल है। अब आपको इसे सॉल्व करना है सिर्फ एक्स के लिए, ठीक है, सिर्फ एक्स के लिए सॉल्व करोगे राइट आंसर निकल के आ जाएगा। मैं फटाफट थोड़ा सा करके बता देता हूँ। तो जैसे आप इसको सॉल्व करो तो क्या होगा कि वन एटी अपॉन एक्स यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। अगर आप सॉल्व कर चुके हो तो फॉरवर्ड कर दीजिएगा, मैं पूरा सॉल्व करके एक बार बता देता हूँ। तो ये देखिएगा आपको five x minus two upon five, four x minus two upon four, cross multiply कर दोगे तो ये हो जाएगा फोर यहाँ पर, तो ये जाएगा फाइव फोर जा twenty x minus eight minus again five four जा ट्वेंटी एक्स एंड प्लस हो जाएगा फिर वो, एंड मेरे पास बच जाएगा विच इज फाइव टू जा टेन, और डिवाइड में आ जाएगा फाइव फोर जा twenty is equal to six degree, ठीक है। तो ये ट्वेंटी एक्स इस ट्वेंटी एक्स को कैंसिल कर देगा, वहाँ से बचेगा दस मतलब दो, ये टू इस ट्वेंटी को कैंसिल कर देगा, जीरो इसको कैंसिल कर देगा, तो मेरे पास फाइनली जो है एक्स की जो वैल्यू आएगी ये छः इस एटीन को कैंसिल कर देगा तीन बारी में, तो एक्स की जो वैल्यू आएगी वो आएगी थ्री डिग्री, ठीक है। तो आप जो है अपने हिसाब से सॉल्व करना उसे, मैंने थोड़ा दिमाग में ज़्यादा कर दिया, तो अगर मान लिया कैलकुलेशन में कष्ट हो तो पूरा एक बार बेसिक से करके आप देख लेना। एक्स की वैल्यू आएगी थ्री, ठीक है। जैसे आपको एक्स वैल्यू थ्री मिल जाएगी तो क्वेश्चन में उसने पूछा था कि भाई साइड्स कितनी होगी दोनों पॉलीगन में, तो एन वन और एन टू की वैल्यू पूछा था, तो N one is equal to हो जाएगा फाइव इंटू थ्री और एन टू इज इक्वल टू हो जाएगा फोर इंटू थ्री, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन और ये हो जाएगा ट्वेल्व। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है फिफ्टीन और ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है फिफ्टीन एंड ट्वेल्व। इत्मीनान से देख लीजिए, कंफर्टेबल है इस पर, ठीक है। चलिए कॉपी कर लिया आपने इसे, शाबाश। Now we are going forward, हम लोग अब चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। इत्मीनान से बने रहो, सारे क्वेश्चन मैं सॉल्व करके बताऊंगा आपको, धीरे धीरे चीज़ें बढ़िया लगने लगेगी। क्वेश्चन नंबर एट सुनते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कहता है the ratio between the number of sides of a regular polygon is one ratio two and ratio between their interior angle is two ratio three. Number of sides of these polygons are respectively. मैं बोल देता हूँ एक बार क्वेश्चन, इतना से सुन लो। क्वेश्चन ये कह रहा है कि अपने पास दो अलग अलग रेगुलर पॉलीगन है। अभी समझा था रेगुलर पॉलीगन क्या होता है, ऐसा बहुभुज जिसकी सारी भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है। तो हमारे पास दो अलग अलग रेगुलर पॉलीगन है, जिनके साइड्स का रेशियो है वन रेशियो टू, ठीक है, और उनके इंटीरियर एंगल का रेशियो और उनके अंतः कोणों का जो अनुपात है वो दो अनुपात तीन है। कंफर्टेबल है अपन? अब आपसे पूछ रहा है the number of sides of these polygons are respectively, तो इसके नंबर ऑफ साइड्स की वैल्यू क्या होगी इन पॉलीगन की, ये दरअसल क्वेश्चन है, ठीक है। आप वीडियो को पॉज कीजिए, एक बार इसे आप खुद से सॉल्व करके देखिए, जब आप खुद से सॉल्व कर लें फिर उसके बाद इसको प्ले कीजिएगा, ठीक है। चलो अब मैं इसको आपको एक बार सॉल्व करके बता देता हूँ, इत्मीनान से सीख लो। देखो फंडा यही वाला है जो आपको अभी तक सिखाया हूँ, और वही अलग अलग तरह से आपको अप्लाई करना सिखा रहा हूँ, बस और कुछ नहीं। चलो एक बार सीख लेते हैं। उसने क्या कहा कि दो अलग अलग पॉलीगन है जिसमें साइड्स का रेशियो है वन रेशियो टू। खुद से सॉल्व करके आइएगा, खुद से सॉल्व कर, तब कुछ फायदा है। सिर्फ मेरा सॉल्यूशन देखते रहोगे कुछ नहीं आएगा समझ में। थोड़ा खुद से पेन चलाओ, अभी दो सो, वीडियो पॉज करो, थोड़ा सोचने की कोशिश करो कि यार अभी तक सर ने चार चार पाँच पाँच क्वेश्चन बता दिए, एक बार तो मैं खुद से करके देखूँ, तो थोड़ा एफर्ट डालो उस पर, समझ रहे हो तुम। चलो जरा सुनते हैं, देखो मैं क्या कह रहा हूँ। उसने क्या कहा क्वेश्चन पे, क्वेश्चन पे वो ये कह रहा है कि दो रेगुलर पॉलीगन है जिनके साइड्स का रेशियो वन रेशियो टू। तो अभी भी बताया था, मान लिया पहला वाला रेगुलर पॉलीगन की साइड्स होगी एन वन, ये एन वन क्या है, number of sides in the first polygon, और दूसरा रेगुलर पॉलीगन की साइड्स होगी एन टू। तो N one ratio N two जब आप करोगे तो आपको मिलेगा two ratio three, sorry one ratio two है वो तो, वन रेशियो टू, ये वन रेशियो टू, ये समझ में आ गया, ठीक है, यहाँ तक ओके अपन। तो अभी मैंने बताया था जैसे ये रेशियो ब्रेक होता है, जैसे ये रेशियो ब्रेक होता है तो एक वेरिएबल लेता है x, और जब वेरिएबल दे देते हो तो उसकी वैल्यू बन जाती है, एन वन बराबर हो गया x, एन टू बराबर हो गया टू एक्स। यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है। अब मुझे गिवन है, क्या गिवन है कि भाई उसके इंटीरियर एंगल का अनुपात, इंटीरियर एंगल का रेशियो है टू रेशियो थ्रू, मतलब कैसे होगा, अभी भी करना सिखाया था, angle of P one angle of P two is equal to two by three. जैसे इसके पहले क्वेश्चन में angle of P one minus angle of P two is equal to six था, यहाँ पर angle of P one upon angle of P two is equal to two by three है, और क्या, इतना ही तो फर्क है। सो खुद से बनाना चाहिए था आपको। तो फिर ये कैसा हो जाएगा, देखो जरा, एन माइनस टू, तो एन वन है क्योंकि पहला वाला पॉलीगन है, तो N one minus two dot one eighty degree upon में N one divided by N two minus two, N two minus two dot one eighty degree divide by N two is equal to two by three. देखो आया समझ में, यहाँ तक ओके है, ठीक है। अब जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे, जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे तो ये 180 इस 180 को कैंसिल कर देगा, ठीक है। अब वैल्यू पुट कर देता हूँ, एन वन की जगह पे क्या लिखने वाला हूँ मैं, एक्स, तो कैसे देखिए आपको x minus two upon x, और एन टू पे क्या लिखने वाला हूँ मैं, टू एक्स, तो कैसे देखिएगा two x minus two upon में two x is equal to two by three. आया समझ में? यहाँ साइड में सॉल्व कर रहा हूँ, देख लेना, दो लाइन में सॉल्व हो जाएगा, इतनी जगह काफ़ी है उसके लिए। देखो तो अब जैसे इसको सॉल्व करोगे तो क्या होगा, ये x इस x को काट देगा, ठीक है, और वो टू पर चला जाएगा। तो कैसे देखिए आपको two x minus four upon two x minus two गॉट इट। हालांकि मैं टू टू भी कैंसिल कर सकता था, कर दूं क्या? चलो कर देते हैं यहीं पर। एक्स एक्स कैंसिल हो गया, ये टू टू और ये टू भी कैंसिल हो जाएगा। तो कैसा देखिए, देख लो, x minus two upon x minus one is equal to two upon three. समझ में आया? क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा तो कैसा हो जाएगा, ये हो जाएगा three x minus six is equal to two x minus two, ठीक है। और फिर सॉल्व करो तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा आपके पास, एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा आपके पास four. X is equal to four आ रहा है, लेकिन क्वेश्चन में उसने एक्स की वैल्यू नहीं पूछी है, क्वेश्चन में उसने पूछा है number of sides in the polygon. तो एन वन और एन टू यहाँ पुट करना है। एन वन इज इक्वल टू है एक्स, मतलब हो जाएगा फोर, और एन टू इज इक्वल टू है टू एक्स, मतलब टू इंटू फोर हो जाएगा एट। तो इस क्वेश्चन का आंसर था फोर और एट। तो वो दोनों पॉलीगन की नंबर ऑफ साइड्स होंगी चार और आठ, ठीक है। बिल्कुल जैसा क्वेश्चन नंबर सेवन था वैसा ही क्वेश्चन नंबर एट है। ये क्वेश्चन नंबर एट का सॉल्यूशन था, ठीक है। तो जैसा सेवन था वैसा ही एट था, दोनों एकदम back to back same question लिए थे मैंने। ज़रा सा इंटरचेंज है, थोड़ा बहुत अब इंटरचेंज एक्सपेक्ट करोगे ही ना, तो इत्मीनान से इसे देख लीजिए। कहीं भी डाउट हो आप मुझसे बिल्कुल कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं वहाँ पर एक्टिव हूँ। क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन, एक बार क्वेश्चन सुन लो। क्वेश्चन कहता है if each interior angle of a regular polygon is three times its exterior angle, the number of sides of the polygon is. एक बार क्वेश्चन समझा देता हूँ। बोल रहा है कि एक रेगुलर पॉलीगन है, रेगुलर पॉलीगन वो होता है जिसकी हर एक साइड इक्वल होती है, ठीक है। उसमें प्रत्येक अंतःकोण उसके प्रत्येक बाह्य कोण का तीन गुना है। हर एक इंटीरियर एंगल उसके एक्सटीरियर एंगल का थ्री टाइम्स है। The number of sides of the polygon, तो उस बहुभुज में भुजाओं की संख्या आपसे वो पूछ रहा है। क्वेश्चन आ गया समझ में? ये है क्वेश्चन नंबर नाइन, गॉट इट। अब मैं इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके बताने वाला हूँ, एक बार अपना आंसर सुन लीजिए। मैंने इसके पहले वीडियो नंबर टू में वो कंसेप्ट दिया था, वन इंटीरियर एंगल, ये क्वेश्चन नंबर नाइन का सॉल्यूशन चल रहा है। One interior angle of a regular polygon, of a regular polygon is equal to होता है n minus two dot one eighty degree, ये तो सम होता है, ठीक है। डिवाइड बाई एन कर दूंगा तो ये हो जाएगा वन इंटीरियर एंगल। ये मैंने बताया था कैसे होता है। अब एक बार इसे भी जान लो आप, sum of exterior angle of a regular polygon, या फिर एनी शेप के लिए है ये, तो ऑफ अ पॉलीगन लिख देता हूँ, ऑफ अ पॉलीगन। देखो जैसे इसके पहले वाले वीडियो मैंने आपको बताया था कि किसी भी शेप में इंटीरियर एंगल का sum n minus two dot one eighty degree होता है, बिल्कुल वैसे ही किसी भी शेप में एक्सटीरियर एंगल का सम, बाह्य कोणों का योग 360 डिग्री होता है, ये फिक्स है एकदम। जैसे इंटीरियर के लिए n minus two dot one eighty degree fix है इंटीरियर एंगल के सम के लिए, वैसे ही किसी भी पॉलीगन में एक्सटीरियर एंगल के सम के लिए 360 डिग्री फिक्स है, ठीक है। तो अगर मान लिया पॉलीगन रेगुलर हो जाए, अगर मान लिया पॉलीगन रेगुलर हो जाए, ठीक है, और उसमें सम की जगह एक इंटीरियर एक एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू पूछे, एक एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू पूछे, तो मैंने बताया था पॉलीगन रेगुलर हो गया तो इसका मतलब उसकी हर एक साइड इक्वल, हर एक साइड इक्वल, तो हर एक एंगल इक्वल, एग्री। तो मान लिया पॉलीगन में एन साइड्स हैं तो उसमें एन एंगल्स होंगे, अब एन एक्सटीरियर एंगल होंगे तो व्हाट माय पॉइंट इज, एक एंगल की वैल्यू जानने के लिए अगर सम 360 हो तो एक की वैल्यू जानने के लिए डिवाइड बाय क्या करना होता है, एन। जैसे यहाँ पे डिवाइड बाय एन का लॉजिक है, वैसे यहाँ भी डिवाइड बाय एन का लॉजिक है। देख लो इत्मीनान से। आगे बात समझ में। अब मुझे क्वेश्चन में गिवन है कि जो इंटीरियर एंगल है वो 3 टाइम्स है एक्सटीरियर एंगल का, ये क्वेश्चन में गिवन है, ये रहा वो क्वेश्चन। इंटीरियर एंगल है 3 टाइम्स एक्सटीरियर एंगल, तो कैसा दिखाई देगा ये, n minus two dot one eighty degree upon n is equal to 3 times of 360 degree upon n, ऐसा बनेगा ना। समझ में आपको ये समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये n से n जो है कैंसिल हो जाएगा, ये 360 इससे 2 बारी में कैंसिल हो जाएगा, तो n minus two is equal to आएगा 6, तो n की वैल्यू कितनी आ जाएगी 8। ये n क्या है सर, n है नंबर ऑफ साइड्स। तो इसमें क्वेश्चन में वही पूछा था कि number of sides of a polygon is, तो नंबर ऑफ साइड्स कितनी आ जाएगी इसमें 8। 8 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। ठीक है बच्चे लोग, कंफर्टेबल है इसमें आप? ओके, चलिए इसे आप कॉपी कर लीजिएगा बढ़िया तरीके से। डन, शाबाश। अब हम लोग चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर 10 पर। अब मैं आपको क्वेश्चन नंबर 10 एक्सप्लेन करके बताऊंगा, एक बार 10 सुन लीजिए। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कहता है सुनो, कहता है external angle of a regular polygon is 72 degree, find the sum of interior angle. एक रेगुलर पॉलीगन के एक्सटर्नल एंगल की वैल्यू गिवन है विच इज 72 डिग्री, ये लिखा हुआ है। Exterior angle of a regular polygon, एक एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू कितनी होती है 360 डिग्री अपॉन एन। मैं बोल रहा हूँ 360 डिग्री अपॉन एन होगा, क्वेश्चन बोल रहा है नहीं नहीं 72 डिग्री होगा, इसका मतलब कि मैं इन दोनों को बराबर नहीं बोल सकता हूँ। 72 degree is equal to 360 upon n, accepted. 9 से कैंसिल हो जाएगा, अच्छा 36 टू जाही होता है डायरेक्ट, तो ये 2 बारी में जाएगा, ये 10 बारी में जाएगा, ठीक है। फिर इसको कैंसिल आउट करोगे तो ये आ जाएगा 5 बारी में, तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास 5। एन क्या है, एन है number of sides of a regular polygon, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में उसने नंबर ऑफ साइड्स नहीं पूछा, उसने क्या पूछा है सम ऑफ इंटीरियर एंगल, उसने पूछा है sum of interior angle, sum of interior angle. Sum क्या होता है, सम होता है n minus two dot one eighty degree, divide by n करूंगा तो एक एंगल की वैल्यू आ जाएगी, लेकिन मेरे को सम जानना है तो बस इतना ही छोड़ दो। एन की वैल्यू कितनी निकाली अपने 5, तो हो जाएगा 5 माइनस टू dot one eighty degree, तो एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर, फाइव फोर्टी इसका राइट आंसर है। देख लो इतना आंसर आ गया, कंटेंट समझ में, कंफर्टेबल है इस पर, ठीक है। तो मैं इस वाले वीडियो में ना कोशिश कर रहा हूँ कि आपको एक्सटीरियर एंगल वाला भी कंसेप्ट दे सकूँ, इसलिए उसके वैरायटी वाले क्वेश्चन करा रहा हूँ। एक बार इतने आंसर उसको भी सीख लीजिए। हो गया क्वेश्चन नंबर टेन फिनिश, शाबाश। Now we are going for question number eleven. अब हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन मुझसे सुनने वाले हैं, ठीक है। अब अगर दस दस क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ, सेम लॉजिक है, दस दस, अगर एक भी चीज़ सीखी है ना तो तुरंत वीडियो को पॉज करो और इसको बना कर देखो ज़रा। एक बार क्वेश्चन समझा देता हूँ, सुन लो। The ratio of number of sides in two polygon is one ratio two. If each interior angle of the first polygon is one twenty degree, then the measure of each interior angle of the second polygon is. तुरंत वीडियो पॉज करो और बनाओ भाई इसको। क्वेश्चन में कह रहे हैं कि हमारे पास दो रेगुलर पॉलीगन है और जिसका यहाँ पे रेगुलर लिख देता हूँ, नहीं तो कष्ट होगा। दो रेगुलर पॉलीगन है जिसकी साइड का रेशियो है वन रेशियो टू, ठीक है। भुजाओं का अनुपात, दो रेगुलर पॉलीगन, दो समबहुभुज की भुजाओं का अनुपात हमको गिवन है वन रेशियो टू, ठीक है। अब वो कह रहा है कि अगर प्रत्येक अंतःकोण की वैल्यू पहले पॉलीगन में, पहले बहुभुज में 120 डिग्री हो, तब दूसरे पॉलीगन में प्रत्येक अंतःकोण का मान ज्ञात कीजिए। ये है सवाल, ठीक है। वीडियो को पॉज करो, बनाइए भाई इसको खुद से। चलिए शुरू करते हैं। आई होप कि आपने आंसर कमेंट सेक्शन में डाले होंगे। क्वेश्चन नंबर अभी बताने वाला हूँ मैं आपको इलेवन। देखो, मान लिया पहले वाले पॉलीगन में नंबर ऑफ साइड्स है एन वन और दूसरे वाले पॉलीगन में नंबर ऑफ साइड्स है एन टू, ठीक है। तो N one ratio N two जब आप करोगे, N one ratio N two जब आप करोगे तो ये हो जाएगा one ratio two, this is one ratio two. यहाँ तक कंफर्टेबल है अपन, ठीक है। अब जैसे ही आप इसको ब्रेक करोगे, जैसे इसको ब्रेक करोगे तो ये हो जाएगा x, ये हो जाएगा टू एक्स, इससे ये एन वन की वैल्यू हो जाएगी और इससे ये एन टू की वैल्यू हो जाएगी। यहाँ तक आइडिया क्लियर हो गया, कंफर्टेबल है अपन इसमें। चलिए बच्चों लोग अब इसके आगे सुनते हैं। अब वो कह रहा है कि पहले पॉलीगन का इंटीरियर एंगल है 120 डिग्री, एक इंटीरियर एंगल पहले पॉलीगन का, तो एक इंटीरियर एंगल की वैल्यू कितनी होती है n minus two dot one eighty degree upon n, तो हो जाएगा x minus two dot one eighty degree upon n, मतलब वही एन वन, एन वन की वैल्यू एक्स है और इसकी वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, कितनी गिवन है 120 डिग्री। देखो जरा समझ में आ गया। अब जैसे इसको आप सॉल्व करोगे तो ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, सिक्स थ्री टाइम्स में, सिक्स टू टाइम्स में, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो कैसे मिलेगा three x minus three x minus six is equal to two x. इसका मतलब एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स। एक्स की वैल्यू सिक्स आने का मतलब ये है बच्चे कि यहाँ से आप एन टू की वैल्यू निकाल सकते हो। एन टू क्या हो जाएगा टू इंटू सिक्स मतलब कि ट्वेल्व। अब एन टू आ रहा है ट्वेल्व, एन टू के ट्वेल्व आने का मतलब समझो, एन कन्वे कर रहा है नंबर ऑफ साइड्स, टू कन्वे कर रहा है दूसरे पॉलीगन का, और कितना निकल कर आ रहा है वो बारह। तो दूसरे वाले पॉलीगन में नंबर ऑफ साइड्स है मेरे पास बारह, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा ये सुन लो, क्वेश्चन में पूछ रहा है ईच इंटीरियर एंगल, ठीक है, ईच इंटीरियर एंगल आपको निकालना है और साइड्स की वैल्यू आपको पता चल गई है बारह, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे जरा देख लो, ईच इंटीरियर एंगल लिख देता हूं यहाँ पर, each interior angle of second regular polygon is n2 minus two dot one eighty degree upon n2, और n2 की वैल्यू आपने अभी भी क्या निकाली है भाई ट्वेल्व, तो कैसे दिखाई देगा twelve minus two dot one eighty degree upon में क्या आ जाएगा ट्वेल्व, ये ठीक है। जैसे ही आप इसकी कटिंग करोगे तो ये थ्री टाइम्स में जाएगा और ये जाएगा टू टाइम्स में, ठीक है। तो ये बन जाएगा thirty by two which is fifteen, fifteen into ten answer आ जाएगा वन फिफ्टी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है वन फिफ्टी, ठीक है। एक बार इत्मीनान से देख लो, क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर था वन फिफ्टी, ठीक है। अब मैंने ग्यारह ग्यारह क्वेश्चन आपको करवाए हैं बच्चे लोग, एकदम सारे के सारे सिमिलर कंसेप्ट के। इस वाले कंसेप्ट के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। वीडियो नंबर टू और वीडियो नंबर थ्री के questions are very very important, हमेशा आपके एग्जाम्स में आएंगे। तो मैंने एंगल्स के कंटेक्स्ट में ना जितने बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन हो सकते थे सारे इन तीन वीडियो मैंने कवर करवा दिए। अब आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में एक नया वाला कंटेंट मिलेगा जिसका नाम होगा लाइन। तो अब मैं लाइन के प्रोस्पेक्ट से आपको एंगल्स अप्लाई करना सिखाऊंगा, तो बने रहिएगा मेरे साथ फिर नए कंसेप्ट के लिए।